अस्सलामुअलैकुम, welcome to Saziya kitchen blog. आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए बची हुई रोटी से ब्रेड पकौड़े की रेसिपी। ये ब्रेड पकौड़े को मैंने बची हुई रोटी से बनाया है। आप सबको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा कि भला बचे हुई रोटी से भी ब्रेड पकौड़े बन सकते हैं। जब आप सब इसे अपने घर पे बनाएँगे तो आपके घर में बड़े बच्चे सब इसे बहुत पसंद करेंगे, जो ख़त्म हो जाएगा, सबको इतना ज़्यादा पसंद आए। और बाजार से ब्रेड लाके ब्रेड पकौड़े बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप रोटियों से ही अच्छे से अच्छे ब्रेड पकौड़े बना सकते हैं। अगर आप सबको भी बनाना है तो मेरा पूरा वीडियो ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। बची हुई रोटी का ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे रोटी को जो है वो बीच से ऐसे ही कट कर दिया है। अब इसे हम बीच से कट करने के बाद एक बार हम बीच से इसे और कट कर देंगे और ये तीन कोने की शेप आ जाएगी इसमें। जैसे कि हम ब्रेड पकौड़े को बनाते हैं वैसे ही हम इसे तीन कोने का करके कट कर लेंगे। और ये देखिए इसी तरह से हमारी रोटियां कट हो गई हैं। तो हमारे पास जितनी भी बची रोटियां हैं हम ऐसे ही करके सभी रोटियों को कट कर लेंगे। सभी रोटियां हमारी कट हो गई हैं तो इसे हम रख देते हैं साइड में। और अब हमें चाहिए यहाँ पे बेसन। बेसन में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, धनिया की पत्ती, इसमें हम पानी डालेंगे और इसे हमें जैसे हम ब्रेड पकौड़े का बेटर रेडी करते हैं उसी तरह से ये हमें एक घोल बना लेना है बेसन का। इसे हम हाथों से मिलाएंगे तो ये अच्छे तरीके से मिल जाएंगे, इसमें कोई लम्स नहीं रहेंगे। ये जो मैं ब्रेड पकौड़े को बना रही हूँ ना, अगर आपके घर पे कोई मेहमान आते हैं, आपको सुबह शाम के नाश्ते में भी बनाना है, आप इसे बना के किसी को खिलाते हैं तो बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा कि ये ब्रेड पकौड़ा भला रोटी से भी बन सकता है, इतना टेस्टी बनता है। तो आप भी इसी तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करें। और ये हमारा बेसन का घोल रेडी हो गया है। पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आलू को बॉईल करके इसे हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करते हैं। तो गैस को मैंने ऑन कर दिया है। पैन में हमने तेल डाल दिया है, थोड़ा सा हिला लेंगे। जैसे कि हम ब्रेड पकौड़े के लिए आलू में तड़का लगाते हैं वैसे ही हम तेल में सबसे पहले तड़के के लिए डाल देंगे सरसों। अब हम इसमें डाल देंगे ये बारीक कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बारीक काट के डाला है, तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे हम हल्का लाल होने तक फ्राई करेंगे। इसी तरह से ये हल्का लाल कलर का हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी और इसे हम अच्छे से चला लेंगे।
इसी तरह से हमें आलू को ऐसे ही करके फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये करी पत्ता। तो अब हम इसमें सारे करी पत्ते को डाल देंगे तड़के के लिए। करी पत्ते से इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आएगा। मुझे हर चीज़ में भी करी पत्ता बहुत ही पसंद है, आप अपने पसंद से डाल सकते हैं। तो ये हमारा तड़का जो है अच्छे से फ्राई होके रेडी हो गया है। तो जो हमने आलू को मैश करके रखा है, सभी आलू को हम डाल देंगे ये तड़के में और गैस को बंद कर देंगे। इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और चम्मच से इसे हम मिक्स करके चला लेंगे। ये जो तड़का है और आलू सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए, इसी तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मैंने मिला ली है और ये आलू भी रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम ब्रेड पकौड़े को बनाना शुरू करते हैं। तो जो हमने रोटियों को कट करके रखा है वही रोटी ले लेंगे हम। दो रोटी हमें चाहिए। ऐसे ही करके अब जो हमने पकौड़े के लिए आलू को तैयार किया है वो आलू को ऐसे ही करके हमें अच्छे से इसमें चिपका के लगाना है हाथों से। और ये जो दूसरी वाली रोटी है उसे भी हम ऐसे हाथों से चिपका के ऐसे इसमें लगा देंगे। और ये हमने सभी को इसी तरह से बना लिया है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई करते हैं। गैस को हमने ऑन कर दिया है और डाल देंगे हम कढ़ाई में तेल। फ्राई करने के लिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो रहा है। और ये जो हमने बैटर बनाया है, सबसे पहले हम ये एक रोटी वाले पकौड़े को लेंगे और इसमें डिप करेंगे अच्छे से। जैसे हम ब्रेड पकौड़े को डिप करके बेसन में फ्राई करते हैं, सेम वैसे ही करना है। पकौड़े को तलने के लिए तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए और हम इसे डाल देंगे तेल में। और ये देखिए, ये हमारा बची हुई रोटी से ब्रेड पकौड़ा कैसे बन रहा है। आप भी मेरा पूरा वीडियो ज़रूर देखिए और अपने घर पे ट्राई कीजिए कि बची हुई रोटी से ब्रेड पकौड़े कैसे बनाएं, जो आपकी बची हुई रोटियां भी ख़राब नहीं होंगी। और जब इसे आप बनाएंगे तो घर में बड़े बच्चे सब इसे बहुत पसंद करेंगे, सबको बहुत अच्छा लगेगा। आपको बाज़ार से ब्रेड मंगा के पकौड़े बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप रोटी से ही इतना टेस्टी और इतना अच्छा हेल्दी ब्रेड पकौड़े बना सकते हैं जो जल्दी से ही बन जाता है। तो इसी तरह से हम चम्मच से ब्रेड पकौड़े को अच्छे से पलट देंगे और इसे धीमी आंच से ऐसे पकने देते हैं। इसे हम हल्का लाल होने तक फ्राई करेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले आपको। और ये देखिए हमारा जो ब्रेड पकौड़ा है वो हल्का लाल कलर का हो गया है। तो इसी तरह से हम ब्रेड पकौड़े को थोड़ा सा और हल्का लाल करके फ्राई करेंगे।
और ये ब्रेड पकौड़े अच्छे से बन गए हैं तो अब इसे हम चम्मच से बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से सभी ब्रेड पकौड़े को बना के रेडी कर लेंगे।
और ये।
देखिए, बची हुई रोटी से ब्रेड पकौड़े बन के रेडी हो गए हैं। ये देखने में आप सबको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा कि ये ब्रेड पकौड़े को मैंने रोटी से बनाया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है ये। आप इसे अपने घर पे बनाइए, अपने फैमिली के साथ में इंजॉय करिए, अपने मनपसंद चटनी से खाइए और अपने घर पे फैमिली के साथ में एक बार ज़रूर ट्राई करें ये बची हुई रोटी से ब्रेड पकौड़े की रेसिपी। अगर आप सबको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो आप सबको कैसा लगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you.